आज हम comparative advantage and opportunity cost को करने वाले हैं। तो इसमें हम देखेंगे the labour theory of value. अब ये क्या है और क्यों हम इसको देखने वाले हैं। तो अगर हम देखें, रिकार्डो ने जो लॉ ऑफ comparative advantage दिया था वो बड़ी सारी अजम्पशंस पे बेस्ड था। तो उसमें कौन-कौन सी अजम्पशंस है? पहली अजम्पशन कि दो नेशन है और दो ही कमोडिटी है, ये हमारी पहली अजम्पशन है। दूसरी अजम्पशन है कि फ्री Trade का सिचुएशन है। तीसरा अजम्पशन है कि लेबर की परफेक्ट मोबिलिटी है within the nation, labour within the nation जहां मर्जी चाहे आ जा सकता है, पर दो नेशंस के बीच में नहीं आ जा सकता है। फोर्थ अजम्पशन था कि cost ऑफ प्रोडक्शन कांस्टेंट है। फिफ्थ अजम्पशन है कि ट्रांसपोर्टेशन cost कोई भी नहीं है। सिक्स्थ अजम्पशन है कोई टेक्निकल चेंज नहीं हुआ है। और सेवेंथ अजम्पशन था the labour theory of value. अब ऐसा कहा गया कि इस अजम्पशन को नहीं यूज़ करना चाहिए क्योंकि ये इनवैलिड है। कंपैरेटिव थ्योरी को इस थ्योरी पे बेस नहीं करना चाहिए, the labour theory of value पे बेस नहीं करना चाहिए उसकी एक्सप्लेनेशन। तो अब क्यों नहीं करना चाहिए, थ्योरी है क्या, इसको हम देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहली चीज़ है, इस थ्योरी का मतलब है कि किसी कमोडिटी का जो प्राइस है वो एक्सक्लूसिवली डिपेंड करता है, किसी कमोडिटी का प्राइस एक्सक्लूसिवली डिपेंड करता है कि कितना अमाउंट ऑफ लेबर उस सामान के प्रोडक्शन के लिए लगाया गया है। अब अगर हम इस थ्योरी को माने तो इसका दो मतलब होगा। इसका मतलब या तो ये हो सकता है कि आप जो प्रोडक्शन है वो सिर्फ एक ही फैक्टर से कर रहे हो जो कि लेबर है, विच इज़ नॉट पॉसिबल। या इसका मतलब ये हो सकता है कि अलग-अलग कमोडिटीज़ के लिए सेम फिक्स्ड प्रोपोर्शन में लेबर रिक्वायर्ड है, ये बात भी गलत है, नहीं ऐसा पॉसिबल है। इसका दूसरा मतलब ये भी है कि जो लेबर है वो होमोजीनियस है, कि सारा लेबर आइडेंटिकल है, एग्जैक्टली सेम है। तो हम बोलते हैं दोनों स्टेटमेंट ही गलत है, ट्रू नहीं है। तो अब रिकार्डो ने जो इसको यूज़ किया था अपने थ्योरी को एक्सप्लेन करने के लिए, यहाँ तक कि रिकार्डो खुद भी इसमें बिलीव नहीं करते थे। उन्होंने इसको इस्तेमाल सिर्फ इसलिए किया कि वो comparative advantage की थ्योरी को सिंपल वे में एक्सप्लेन कर सके। तो अब अगर इसका इस्तेमाल ना किया जाए तो किसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं?
तो हम Opportunity cost Theory का यूज़ कर सकते हैं। ये ज़्यादा रेलेवेंट है, वैलिड है। तो इसका इस्तेमाल Haberler ने किया। 1936 में Haberler ने Opportunity cost Theory का इस्तेमाल करके comparative advantage Theory को एक्सप्लेन किया। अब ये है क्या, ये थ्योरी क्या है? इस थ्योरी का मतलब है अगर आप किसी सामान का एक एडिशनल यूनिट प्रोड्यूस करना चाहते हो तो ऐसा करने के लिए आपको किसी दूसरे सामान का कुछ यूनिट रिड्यूस करना पड़ेगा। मतलब क्या हुआ, अगर हम दो सामान प्रोड्यूस कर रहे हैं, मान लेते हैं ए और दूसरा बी, हम ए और बी का प्रोडक्शन कर रहे हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम बी का एक यूनिट एक्स्ट्रा प्रोड्यूस करें तो ऐसा करने के लिए हमको ए यूनिट की प्रोडक्शन को रिड्यूस करना पड़ेगा। जब हम ए जो हमारा गुड है उसकी प्रोडक्शन को रिड्यूस करेंगे तो जो रिसोर्सेज बच जाएँगे उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल हम बी की एक एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस करने के लिए कर पाएँगे। तो इसको हम Opportunity cost कहते हैं। ये Opportunity cost Theory है कि एक सामान के एक एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस करने के लिए हमें किसी दूसरे सामान की कुछ यूनिट्स को सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। अब इस थ्योरी पे बेस है हमारा ये पूरा एक्सप्लेनेशन जो हम देखने वाले हैं। तो production possibility frontier under constant cost. तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर क्या होता है ये हम सब जानते हैं। प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर या प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, इसको पीपीसी कह देते हैं। इसका एक और नाम होता है ट्रांसफॉर्मेशन कर्व। तो ये सब इसी के नाम है। तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर का मतलब होता है वो अलग-अलग ऑप्शंस, वो अलग-अलग कॉम्बिनेशंस दो कमोडिटीज के जो एक नेशन प्रोड्यूस कर पाएगा अपने सारे रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके, अपने सारे रिसोर्सेज का बेस्ट इस्तेमाल करके और जो टेक्नोलॉजी उसके पास में अवेलेबल है उसका इस्तेमाल करके। तो ए, एक नेशन है, जैसे अभी हम इससे देखेंगे अच्छे तरह से, अगर हम यूएस का एग्जांपल लें तो यूएस में जितने भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, अगर यूएस उन सारे रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर देता है वीट और क्लॉथ के प्रोडक्शन में, अगर वो ऐसा करेगा तो वो डिफरेंट क्या कॉम्बिनेशन पॉसिबल है जिसको वो प्रोड्यूस कर पाएगा जो गिवन टेक्नोलॉजी उसके पास में है उसके थ्रू और साथ में अपने रिसोर्सेज का बेस्ट इस्तेमाल करके। तो ये सारे ऑप्शंस हैं, ये सारे ऑल्टरनेटिव्स हैं जो वो कर सकता है। या तो वो ऐसा करे कि सारा का सारा रिसोर्स वीट के प्रोडक्शन में लगा दे, अगर वो ऐसा करेगा तो वीट का प्रोडक्शन 180 हो जाएगा और क्लॉथ को प्रोड्यूस वो नहीं कर पाएगा।
या फिर वो ऐसा करे कि वो वीट 150 प्रोड्यूस करे तो क्लॉथ 20 कर पाएगा, वीट को 120 करेगा तो इसको 40। तो ये सारे कॉम्बिनेशंस हैं। तो ये डिफरेंट कॉम्बिनेशंस हैं यूएस में कि वो जो रिसोर्सेज उसके पास में अवेलेबल है उसका बेस्ट इस्तेमाल करके और साथ में जो टेक्नोलॉजी उसके पास में है उसका बेस्ट इस्तेमाल करके दो कमोडिटीज़ के किन किन कॉम्बिनेशंस को प्रोड्यूस कर पाएगा। अब हम बोल रहे हैं कि अगर कांस्टेंट cost है, cost को हम कांस्टेंट कंसिडर कर रहे हैं, तो अब यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये होगा कि मानो अगर यूएस ऐसा चाहता है कि वो क्लॉथ की 20 यूनिट्स बढ़ा दे, तो 20 यूनिट क्लॉथ बढ़ाने के लिए उसको वीट कितना सेक्रीफाइस करना पड़ा? 30। 30 वीट सेक्रीफाइस करना पड़ा। अब हम यहाँ पे देखें वापस से 20 यूनिट बढ़ गई, 20 से हम 40 पे आ रहे हैं, तो हमने क्लॉथ की 20 यूनिट्स को बढ़ा दिया। उसके लिए 150 से हमें 120 पे जाना पड़ा, यानी 30 वीट की यूनिट्स को हमको कम करना पड़ गया। ऐसा ही थ्रू आउट हो रहा है, जितना देख लो सब जगह ऐसा ही हो रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि हमारी cost कांस्टेंट है, क्लॉथ को प्रोड्यूस करने की cost कांस्टेंट है, यानी एक्स्ट्रा यूनिट क्लॉथ का प्रोड्यूस करने के लिए उतना ही वीट हमको थ्रू आउट सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है। और सिमिलर केस है हमारा यूनाइटेड किंगडम का। यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर यूनाइटेड किंगडम अपना सारा रिसोर्स लगा दे वीट के प्रोडक्शन में तो वो 60 कर पाएगा और क्लॉथ को प्रोड्यूस नहीं करेगा। अगर वो अपना सारा रिसोर्स लगा दे क्लॉथ के प्रोडक्शन में तो 120 क्लॉथ कर पाएगा और वीट को प्रोड्यूस नहीं करेगा। और बाकी ये सारे कॉम्बिनेशन कि 50 वीट 20 क्लॉथ एंड then ऐसे चलता जाएगा। इसका स्लोप क्या होगा, जो हमारा प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व है उसका स्लोप क्या होगा? तो उसका स्लोप कैसे पता चलेगा? हम बोलेंगे ये 20 है, डिफरेंस 20 है, तो हम लिखेंगे 20। फिर हम देखेंगे वीट कितना सेक्रीफाइस किया गया, 30, तो हम डाल देंगे 30, इसका मतलब 2/3। तो हमारा प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर जो है उसका जो स्लोप होगा वो 2/3 2/3 थ्रू आउट जाएगा, क्योंकि वो कांस्टेंट है, इसमें कोई चेंज नहीं आ रहा, जितना भी हम आगे बढ़ जाएं कोई चेंज नहीं आ रहा है। उसी तरह से यूनाइटेड किंगडम का अगर हम चेक करें तो इसका 20, तो लिख दो 20, और वीट में कितना चेंज आया, 10 यूनिट्स, तो हम लिख देंगे 10। तो इसका मतलब इसका कितना है, इसका 2, तो इसका स्लोप इसके हिसाब से चलेगा।
अब हम देखते हैं आगे इसको। अब हम देख रहे हैं जो कांस्टेंट Opportunity cost है ये कब हो सकता है। तो ये तब होगा जब आपके पास में जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट हैं एक दूसरे के, यानी जो रिसोर्स हमारे पास में है वो वीट का प्रोडक्शन उससे हम करें या उससे हम क्लॉथ का प्रोडक्शन करें, फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा, वो इक्वली एफिशिएंट है दोनों सामान के प्रोडक्शन को करने के लिए। दूसरा इसका मतलब ये होगा कि हमारे पास में जो फैक्टर्स हैं वो होमोजीनियस है, एग्जैक्टली सेम है, फैक्टर्स की क्वालिटी एग्जैक्टली सेम है, तो ये होगा। अब एक चीज़ थी वो हम देख ही चुके हैं कि एक सामान की प्रोडक्शन के लिए, एक सामान की एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस करने के लिए दूसरा सामान जो हमको सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है वो कांस्टेंट है, यानी हमारी कॉस्ट एक सामान के प्रोडक्शन की कांस्टेंट है। अब एक नेशन में सामान का प्रोडक्शन का जो कॉस्ट है वो कांस्टेंट है, पर दो नेशन का अलग-अलग हो सकता है। अगर यूएस का कॉस्ट अलग है जो हो सकता है और यूके का कॉस्ट अलग हो सकता है, पर उस नेशन में जो कॉस्ट होगा वो कांस्टेंट होगा, यानी यूएस में किसी सामान के प्रोडक्शन का कॉस्ट कांस्टेंट होगा, उसी तरह से यूके में भी किसी सामान के प्रोडक्शन का कॉस्ट कांस्टेंट होगा, पर ये आपस में डिफरेंट हो सकते हैं। यूएस और यूके में प्रोडक्शन कॉस्ट डिफरेंट हो सकता है। फिर है opportunity cost and relative prices. अब इसका क्या मतलब है, इसको देखते हैं हम। तो जो हमारा स्लोप है, अगर Opportunity cost का हम स्लोप देखें तो ये हमने अभी डिस्कस किया है। इसका अगर हम स्लोप देखें तो हमने देखा था जो यूएस था उसका स्लोप 2/3 आ रहा था और यूके का स्लोप हमारा 2 आ रहा था, तो वो हम जानते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ वीट के प्रोडक्शन की Opportunity cost जो है वो इतनी है, 2/3 है, और ये कांस्टेंट है यूएस के अंदर। और दूसरा यूके में वीट के प्रोडक्शन की कॉस्ट है 2 और ये कांस्टेंट है पूरे यूके में। तो इस तरह से हम देख सकते हैं ये जो हमारा स्लोप है इसमें हम प्राइस ऊपर वीट का रख रहे हैं, नीचे हम क्लॉथ का रख रहे हैं। तो यहाँ पे इन दोनों कॉस्ट को अगर कंपेयर किया जाए तो हम देख सकते हैं कि वीट के प्रोडक्शन का कॉस्ट यूएस में कम है जबकि यूके में ज़्यादा है। तो इस वजह से यूएस जो है उसको comparative advantage होगा वीट के प्रोडक्शन में और यूके को comparative advantage होगा क्लॉथ के प्रोडक्शन में। यहाँ पे हम डिमांड को बिल्कुल भी कंसिडर नहीं कर रहे हैं कि डिमांड किस तरह से रिलेटिव कमोडिटी प्राइस को अफेक्ट कर सकता है, उसको हम इग्नोर कर रहे हैं, इस वाले फैक्टर को हम बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं।
अब हम देखेंगे दोनों यूएस और यूके का पीपीसी, प्रोडक्शन Possibility कर्व। तो इसमें क्या शो हो रहा है देखते हैं इसको। अब क्योंकि यूएस में जो कॉस्ट है कांस्टेंट है, हमने देखा Opportunity cost कांस्टेंट है, Opportunity cost कांस्टेंट है, उसकी वजह से ये एक स्ट्रेट लाइन है। और सेम केस है यूके में, क्योंकि Opportunity cost कांस्टेंट है इसीलिए एक स्ट्रेट लाइन है। ठीक है, अब और क्या हम इसके अंदर देख सकते हैं कि जब Trade नहीं हो रहा है, जब यूएस और यूके आपस में Trade नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे सिचुएशन में वो यूएस ए पॉइंट पे है, यूएस उस सिचुएशन में ए पॉइंट पे है और यूके ए डैश पे है। तो ए पॉइंट पे होने का मतलब जब यूएस Trade नहीं कर रहा है उस सिचुएशन में यूएस 90 यूनिट्स वीट प्रोड्यूस करता है और 60 यूनिट्स कपड़ा प्रोड्यूस करता है, जबकि यूके 40 यूनिट्स वीट प्रोड्यूस करता है और 40 यूनिट्स ही क्लॉथ का भी प्रोड्यूस कर रहा है। तो अब अगर ये लोग Trade ना करें आपस में फिर क्या होगा? अगर Trade ना करें तो हमने देखा यूएस ए पॉइंट पे था जहाँ पे वो 90 वीट और 60 क्लॉथ प्रोड्यूस कर रहा था, और यूके ए डैश पे था जहाँ पे वो 40 वीट और 40 क्लॉथ प्रोड्यूस कर रहा था। अब अगर ये Trade करते हैं तो Trade करने से इनको क्या फ़ायदा होगा? Trade करने से इनको फ़ायदा होने वाला है, देखते हैं। तो जब Trade होगा तो उस सिचुएशन में यूएस बी पॉइंट पे पहुँच जाएगा, बी पॉइंट पे पहुँच जाएगा, इसका मतलब अब वो स्पेशलाइजेशन गेन कर लेगा वीट के प्रोडक्शन में, वो क्लॉथ की प्रोडक्शन बंद कर देगा। Comparative advantage उसको वीट में था तो वो वीट का प्रोडक्शन ही करेगा, वो क्लॉथ का प्रोडक्शन बंद कर देगा। तो जहाँ पहले वो 90 यूनिट्स वीट प्रोड्यूस करता था और 60 क्लॉथ करता था, अब वो क्लॉथ को कर देगा ज़ीरो और सारा अपना एफर्ट लगा देगा वीट के प्रोडक्शन में, सारे रिसोर्सेज वीट के प्रोडक्शन में लगा देगा, तो वीट 180 प्रोड्यूस हो जाएगा। अगर यूके भी ऐसा ही करे, यूके को comparative advantage नहीं था वीट के प्रोडक्शन में, उसे comparative advantage था क्लॉथ के प्रोडक्शन में, तो अगर वो क्लॉथ का प्रोडक्शन ही करे, वीट का प्रोडक्शन ना करे, स्पेशलाइजेशन गेन कर ले वीट क्लॉथ के प्रोडक्शन में, तो वो वीट का प्रोडक्शन बिल्कुल नहीं करेगा और ज़ीरो पे आ जाएगा, जबकि क्लॉथ का प्रोडक्शन 120 करेगा। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ? इससे फ़ायदा ये होगा कि जो यूएस है वो 70 वीट दे देगा यूके को और उससे 70 क्लॉथ ले लेगा।
अब कितना वो कंज्यूम करेगा, प्रोडक्शन तो उसका ये है, यूएस का प्रोडक्शन 180 वीट और ज़ीरो क्लॉथ है, पर उसने Trade कर लिया, तो जब Trade किया 70 वीट यूके को दिया और 70 क्लॉथ ले लिया यूके से, तो अब वो ई पॉइंट पे कंज्यूम करेगा। ये पॉइंट्स हम सारे डायग्राम में देख लेंगे। तो अब वो क्या करेगा, उसका वीट तो कम हो गया क्योंकि उसने 70 वीट दे दिया, 70 वीट दे दिया 180 में से, तो उसके पास वीट रह गया 110। और क्लॉथ जहाँ पहले वो बिल्कुल नहीं प्रोड्यूस कर रहा था, पर अब उसे क्लॉथ मिल गया यूके से वीट के बदले, तो 70 सी उसके पास में आ गया। तो पहले उसका प्रोडक्शन ये था, तो प्रोडक्शन ये था तो कंजम्पशन भी यही था, क्योंकि Trade तो कर नहीं रहा था। एब्सेंस ऑफ Trade के केस में जो पीपीसी होता है वही कंजम्पशन फ्रंटियर भी होता है, क्योंकि जो आप प्रोड्यूस करोगे वही आप यूज़ कर पाओगे, Trade तो आप कर नहीं रहे हो। अब क्या हुआ, यहाँ पे अगर हम कंपेयर करें कि यूएस को कितना फ़ायदा हुआ, पहले वो इतना कंज्यूम कर रहा था, इतना प्रोड्यूस कर रहा था, अब वो कंज्यूम इतना कर पाएगा, तो ऐसे कंडीशन में उसे 20 डब्ल्यू का फ़ायदा हुआ। 90 डब्ल्यू कंज्यूम कर सकता था, अभी 110 वीट को कर पाएगा, तो 20 वीट का फ़ायदा हुआ और 10 सी का फ़ायदा हुआ। पहले 60 सी कंज्यूम करता, अभी वो 70 सी कर पाएगा। अब देखें तो यूके को क्या फ़ायदा हुआ, तो जो यूके था वो पहले इतना प्रोड्यूस और इतना ही कंज्यूम कर पा रहा था, पर अब Trade करने के बाद, Trade करने के बाद क्या हुआ, उसने 120 में से 70 सी तो यूएस को दे दिया, 70 सी यूएस को दे दिया और बदले में उसको 70 डब्ल्यू मिल गया। तो अब हम कंपेयर करें तो पहले 40 डब्ल्यू कंज्यूम करता था, अभी वो 70 डब्ल्यू कंज्यूम कर रहा है, तो 30 डब्ल्यू का फ़ायदा हो गया। और पहले वो 40 सी कंज्यूम करता था, जबकि अब 120 में से 70 तो उसने दे दिया, तो अब वो कितना कंज्यूम कर पाएगा, अब वो 50 कंज्यूम कर पाएगा, तो उसको 10 सी का बेनिफिट हो गया। तो इससे सबको फ़ायदा है comparative advantage से। अब इसी को हम डायग्राम से देख लेते हैं। तो डायग्राम में देखें तो Trade से पहले, Trade से पहले ये ए पॉइंट पे था यूएस, जहाँ पे वो 90 वीट और 60 क्लॉथ प्रोड्यूस भी करता था, कंज्यूम भी करता था। उसी तरह से ये ए डैश पे था, 40 वीट कंज्यूम भी करता था, ठीक है, 40 वीट कंज्यूम करता था और प्रोड्यूस करता था। उसी तरह से 40 क्लॉथ भी कंज्यूम करता था, साथ में प्रोड्यूस करता था, क्योंकि Trade तो होता नहीं था। अब जब Trade हुआ तो अब ये दूसरे पॉइंट्स पे शिफ्ट हो जाएंगे, ये ई पॉइंट पे शिफ्ट हो गया, ये कंजम्पशन शो कर रहा है, ये जो हमारा ब्लू वाला कर्व है वो कंजम्पशन को शो कर रहा है और ये उसका पीपीसी है। अब Trade हो रहा है तो दोनों अलग हो गए, एब्सेंस ऑफ Trade के केस में दोनों सेम थे। तो अब क्या हो रहा है, अब ये 70 क्लॉथ कंज्यूम करेगा और 110 वीट कंज्यूम करेगा, क्योंकि इसने कंप्लीट स्पेशलाइजेशन गेन कर लिया था वीट में, तो ये 180 वीट प्रोड्यूस कर पा रहा था। ये 70 इसने यूके को दे दिया था, बदले में 70 सी इसको मिल गया था। तो इस वजह से अब इसका कंजम्पशन पॉइंट ई है, जहाँ पे ये 70 क्लॉथ कंज्यूम कर पाएगा और 110 वीट कंज्यूम कर पाएगा, जबकि उसका प्रोडक्शन पॉइंट बी है, जहाँ पे वो वीट 180 प्रोड्यूस कर रहा है पर क्लॉथ को 0 प्रोड्यूस कर रहा है। अब इसी तरह से अगर हम यूके के बारे में देखें तो यूके में क्या हो रहा है, यूके अब ई डैश पॉइंट पे है, तो अगर उसने अपने सारे रिसोर्सेज क्लॉथ के प्रोडक्शन में लगा दिए तो वो 120 क्लॉथ प्रोड्यूस कर पा रहा है और वो वीट का प्रोडक्शन 0 रख रहा है। अब क्या हुआ, इतना कर रहा है पर कंजम्पशन कितना कर रहा है, कंजम्पशन 50 क्लॉथ का कर रहा है, क्योंकि इसने 70 क्लॉथ तो यूएस को दे दिया था 70 वीट को गेन करने के लिए, 70 क्लॉथ यूएस को दे दिया, बदले में इसको 70 वीट मिल गया। तो अब इसका कंजम्पशन पॉइंट ई है, जहाँ पे 50 क्लॉथ है इसके पास और 70 वीट है, इतना ये कंज्यूम कर रहा है, जबकि प्रोडक्शन इसका वीट का 0 है और क्लॉथ का 120 है। अब बस हमारा काम फिनिश है। लास्ट डायग्राम, अब यहाँ पे क्या शो हो रहा है, यहाँ पे शो करा जा रहा है relative commodity prices with trade. तो अब हम बोले कि जो हमारा यूएस है वो मैक्सिमम कितना प्रोडक्शन कर सकता था अपने सारे रिसोर्सेज का इस्तेमाल अगर वो वीट के प्रोडक्शन में कर दे, तो मैक्सिमम उसका प्रोडक्शन पॉसिबल था 180। अपना सारा रिसोर्स वीट में लगा दे तो 180 वीट प्रोड्यूस कर पाएगा। और प्राइस क्या जाता, रिलेटिव प्राइस 2/3। तो हमने पहले वीट का प्राइस रखा, अपॉन में क्लॉथ का प्राइस रख दिया, तो रिलेटिव प्राइस 2:3 है और इस पे यूएस प्रोडक्शन मैक्सिमम कर सकता था 180 और यूके प्रोडक्शन कर सकता था 60, तो इसका बीच का गैप 60 है। तो ये यूएस तो इतना कर पा रहा है और यूके उसका रिलेटिव प्राइस 2 था जिस पे वो 60 प्रोड्यूस कर पा रहा है। तो इस तरह से ये सप्लाई कर्व बन गया है, ये मैक्सिमम सप्लाई शो हो रहा है यूएस यूके का एक साथ में हम शो कर रहे हैं। अब क्या हुआ, जब ये वीट का शो कर रहे हैं हम, सिर्फ वीट का, यहाँ पे हम शो करेंगे सिर्फ हमारा क्लॉथ का, तो वीट का टोटल सप्लाई पॉसिबल था, दोनों अगर अपना पूरा का पूरा रिसोर्स वीट में लगा देते तो इतना सप्लाई पॉसिबल था। अब अगर डिमांड मान लेते हैं ये वाला है, दोनों का मिला के डिमांड ये है, तो ये डिमांड कर्व दिखा रहा है। तो अगर डिमांड कर्व ये है तो क्या हो रहा है, रिलेटिव प्राइस वन आ रहा है, रिलेटिव प्राइस वन आ रहा है और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी 180 आ रही है। तो ये पूरी 180 हम जानते हैं कौन प्रोड्यूस कर रहा है, यूएस। अब यहाँ पे देखें तो क्या हो रहा है, यहाँ पे हम क्लॉथ का प्राइस ऊपर और वीट का नीचे रख रहे हैं, तो ये क्लॉथ का रिलेटिव प्राइस है। अब क्या हो रहा है, ये हाफ उसी तरह से अब ये रिलेटिव प्राइस यूके का है क्लॉथ के प्रोडक्शन के लिए, तो यूके का रिलेटिव प्राइस हाफ है और वो हाफ पे 120 क्लॉथ प्रोड्यूस करेगा, और यूएस का रिलेटिव प्राइस थ्री बाई टू है, उतने पे वो क्लॉथ का प्रोडक्शन अगर सारा रिसोर्स क्लॉथ पे लगा दे तो वो भी 120 कर पाएगा। इन दोनों के बीच का गैप 120 है। तो ये यूके का सप्लाई हो गया, ये यूएस का सप्लाई हो गया। अब हमको पता है जब Trade होगा तो Trade की सिचुएशन में सारा क्लॉथ प्रोड्यूस किया जाएगा यूके के थ्रू, यूके स्पेशलाइजेशन गेन कर लेगा, वो तो हम जानते थे। अब क्या होगा, अगर दोनों का डिमांड कर्व बना दें साथ में, दोनों का डिमांड कर्व क्लॉथ का बना दिया गया, तो वो ई डैश पॉइंट पे है, जहां पे ये रिलेटिव प्राइस है वन हमारा रिलेटिव प्राइस है और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी 120 है, और ये पूरी की पूरी 120 क्वांटिटी हमारी यूके ही प्रोड्यूस करेगा। अब हम देख रहे हैं कि जो रिलेटिव प्राइस है आफ्टर Trade दोनों कंडीशन में वन हो गया है। अब रिलेटिव प्राइस कितना होगा, वो क्या होता है, दोनों नेशंस का जो प्राइस होगा, यूएस यूके का जो रिलेटिव प्राइस है उसके बीच में कहीं होता है। आफ्टर Trade जो रिलेटिव प्राइस होगा वो उसके बीच में कहीं पे होता है, दोनों कंडीशन में ऐसा ही है। पर अगर ऐसा हम मान लें कि ऐसा ना हो, अगर हमारा डिमांड कर्व यहाँ पे हो ही ना, जहाँ पे वो अभी है वो इस सेक्शन में कहीं पे हो, फिर उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में जो Trade होगा वो प्री Trade प्राइस पे ही होगा। तो pre trade price that was two by three US के लिए, वो उसी प्राइस पे होगा। तो ऐसे सिचुएशन में अगर जो छोटा नेशन है, हमारे केस में जो छोटा नेशन है वो कौन सा हो गया, यूके हो गया।
तो जो छोटा कंट्री है वो क्या होगा, उसको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। ऐसे सिचुएशन में छोटे नेशन को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है अगर वो अपने वाले प्रोडक्ट, अपना वाला जो कमोडिटी है उसमें स्पेशलाइजेशन, कंप्लीट स्पेशलाइजेशन गेन कर ले, और जो बड़ा नेशन है उसको नुकसान उठाना पड़ता है। इस चीज़ को हम स्मॉल कंट्री केस कहते हैं कि अगर ऐसा हो यूके क्लॉथ के प्रोडक्शन में कंप्लीट स्पेशलाइजेशन गेन कर ले, जबकि यूएस वीट के प्रोडक्शन में कंप्लीट स्पेशलाइजेशन गेन ना कर पाए, तो ऐसे सिचुएशन में यूके को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो इसको हम स्मॉल कंट्री केस कहते हैं और ये शो करता है इम्पोर्टेंस ऑफ बीइंग अनइम्पॉर्टेंट, क्योंकि छोटा है तो उसको फ़ायदा हो रहा है, इम्पोर्टेंस ऑफ बीइंग अनइम्पॉर्टेंट। और ये फ़ायदा जो यूके को होगा ये ऐसा नहीं है कि बिना रिस्क के होगा। यहाँ पे रिस्क ये भी है कि फ्यूचर में अगर जिस सामान के प्रोडक्शन में उसने स्पेशलाइजेशन गेन किया है, यानी उसने क्लॉथ के प्रोडक्शन में स्पेशलाइजेशन गेन किया है, अगर ऐसा हो फ्यूचर में उस सामान का डिमांड कम हो जाए तो फिर छोटे नेशन को कुछ नुकसान भी हो सकता है। तो हालाँकि अभी उसको बहुत बेनिफिट होगा, बट थोड़ा सा रिस्क, रिस्क फैक्टर भी यहाँ पे है। चलो बस ये इतना ही है।